Hello guys, welcome to TECHKY YASSER YouTube channel. And guys ये हमारे पास Realme C35 का इंडियन यूनिट एंड आज की स्टूडियो में करेंगे यहाँ पर इसकी अनबॉक्सिंग एंड मेरे फर्स्ट इंप्रेशन आप लोग के साथ में शेयर करूंगा। क्या कुछ चीजें मुझे फर्स्ट इंप्रेशन के हिसाब से अच्छी लगी, क्या कुछ चीजें ठीक ठाक लगी, कंप्लीट डिटेल यहाँ पर देने वाला हूँ। तो कर देना वीडियो को लाइक, वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हैं हम 3000 लाइक्स का। I hope क्या पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके का आपको बॉक्स देखने को मिलता है। यहाँ पर Realme C35 smartphone का C35 लिखा हुआ है, Realme लिखा हुआ है। एंड बैक साइड में अगर आप देखोगे कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह मेंशन करे गए। हमारे पास भी यहाँ पर ग्लोइंग ब्लैक कलर है, 464 वाला वेरिएंट। तो चलिए जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या कुछ हमें बॉक्स में कंटेंट देखने को मिलता है। ये सेम आपको रिटेल यूनिट में भी यही सारे कंटेंट देखने को मिलेंगे। तो कुछ इस तरीके का टिपिकल Realme वाला बॉक्स देखने को मिलता है। ओके, सो देख सकते हो आप, इसे रख देते हैं साइड में। एंड यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो Realme का कुछ येलो एंड ब्लैक कलर की थीम है। ओके, तो यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है, बट सैडली मेरे को लगता है यहाँ पर केस नहीं है। जी हाँ, सिर्फ यहाँ पर आप देख सकते हो मैनुअल्स वगैरह दिया गया, केस नहीं दिया है, जो कि मेरे हिसाब से होना चाहिए था यार। बजट फ़ोन में तो केस होना ही चाहिए। ये कुछ इस तरीके का आपको डिवाइस देखने को मिलता है। अच्छा सॉलिड लग रहा है, मतलब स्लिम स्मार्टफोन लग रहा है। साथ ही में बॉक्स अगर आप देखोगे कुछ इस तरीके का है। अंदर अगर आप देखते हो काफ़ी बड़ा सी ब्रेक है। कितने वॉट का है, 9 वोल्ट 2 एम्पियर, मतलब 18 वॉट की फास्ट चार्जर आपको आउट ऑफ the box मिलता है, जो कि बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर आपको केबल मिल जाता है, कौन सा है, सो जी हाँ, आपको टाइप सी वाला केबल देखने को मिलता है। तो फ़ोन टाइप सी को यहाँ पर सपोर्ट करता है। तो ये कुछ आपको बॉक्स कंटेंट देखने को मिलेंगे Realme C35 के इंडियन रिटेल यूनिट में। तो गाइस ये हमारा मेन डिवाइस। तो यहाँ पर देख लेते हैं कैसा हमें ग्लोइंग ब्लैक कलर देखने को मिलता है। ओहो भाई साहब, मतलब बहुत ही ग्लॉसी टाइप का पैनल है, बहुत ही मतलब प्रीमियम डिज़ाइन लग रहा है एंड कुछ बॉक्सी टाइप का भी लग रहा है। चलिए इसे जल्दी से निकाल देते हैं। ओहो भाई साहब, बजट में यार one of the best looking smartphone मैं डायरेक्टली कह सकता हूँ। एंड बॉक्सी टाइप का यहाँ पर डिज़ाइन मिल रहा है, मतलब Realme वाले लोग ने भाई डिज़ाइन पे काफ़ी तगड़ा वाला यहाँ पर काम करे हैं। तो कुछ इस तरीके का है, स्क्रीन गार्ड प्री अप्लाइड है यार, केस भी दे देते हैं तो और बढ़िया बात रहती। साथ ही में चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर ये डिवाइस के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। तो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। बैक में देखोगे ट्रिपल लेयर कैमरे का सेटअप है, Realme की ब्रांडिंग है। साथ ही में यहाँ पर फ्रंट में अगर आप देखोगे तो 6.6 इंच का एक फुल HD+ resolution वाला आपका एक IPS display देखने को मिलता है। प्लस राइट साइड में अगर आप देखोगे तो पावर ऑन एंड ऑफ का बटन है। आप देख सकते हो एक अलग सा डिजाइन दिया गया है, मतलब आप बोल सकते हो नीचे की तरफ स्लोप है, तो मतलब काफी अच्छा है। आपकी उंगली वगैरह यहाँ पर सेट हो जाएगी। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी यहीं पे दिया गया है, साइड माउंटेड है, अच्छा लगा, बैक से तो बेटर है। साथ ही में लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन है एंड सिम ट्रे देखने को मिलती है। चलिए देखते हैं कौन सा आपको जो है कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है।
Okay, so triple card slot है, जो कि काफी बढ़िया बात है, हर एक फोन में मेरे हिसाब से रहना चाहिए, स्पेशली इन बजट। नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो आपको 3.5 हेडफोन जैक का सपोर्ट, माइक मिल जाता है, type C port and main speaker देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ से यहाँ पर आपको प्लेन देखने को मिल जाता है। तो चलिए जल्दी मैं डिवाइस को बूटअप करता हूँ, जब तक कि आप यहाँ पर स्पेसिफिकेशन वगैरह साइड में देखो, कुछ टाइम के लिए डिवाइस को इस्तेमाल करता हूँ, then अपने फर्स्ट इंप्रेशन जो आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। तो गाइस फाइनली यहाँ पर ये डिवाइस को मैंने कुछ टाइम के लिए इस्तेमाल करा, अपने फर्स्ट इंप्रेशन जो आप लोग के साथ में शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं इसके इन हैंड फील एंड जबरदस्त डिजाइन के बारे में। जबरदस्त कह रहा हूँ, ग्रीन कलर का तो मुझे पता नहीं, ब्लैक वाला काफी जबरदस्त लग रहा है। कैमरा लेआउट देखोगे तो Realme के जो flagship killer Realme GT Neo 2 या Realme 9 Pro series जो आई थी वैसा कुछ देखने को मिलता है। एंड ओवरऑल बहुत ही जबरदस्त इन हैंड फील है। हाँ, डिवाइस हल्का सी 189 ग्राम से आप कह सकते हो 8.1 mm की थिकनेस मिलती है। एंड जो बॉक्सी डिजाइन जो बजट में Realme ने प्रोवाइड करा है, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब वो जो कर्व वाले से बोर हो चुके थे, जो बॉक्सी डिजाइन आपको 20-25 वाले फोन में मिलती है ना, वैसा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो इन हैंड फील जबरदस्त लग रहा है एंड बिल्ड क्वालिटी भी काफी सॉलिड है। हाँ, बैक पैनल पॉलीकार्बोनेट जरूर है, प्लास्टिक आप कह सकते हो, लेकिन दिखने में ग्लास है। फील करोगे भाई, जिसको बहुत फोन यूज करो उनको पता लगेगा, वरना नॉर्मल जो पब्लिक है उसको यहाँ पर आप बोल सकते हो ग्लास ही फील होगा। तो overall design and build quality के मामले में काफी जबरदस्त Realme ने काम करा है। अब बात करते हैं यहाँ पर इसके डिस्प्ले के बारे में, तो 6.6 इंच का एक फुल HD plus resolution वाला डिस्प्ले। जनरली सी सीरीज में हमें HD display मिलता था, लेकिन फुल HD है। ओवरऑल डिस्प्ले जो है फुल HD resolution वाला, मतलब काफी शार्प डिस्प्ले आप जैसे कि देख सकते हो। एंड आप बोल सकते हो IPS के हिसाब से काफी पंची डिस्प्ले भी फिलहाल के लिए, कलर्स वगैरह काफी पंची लग रहे हैं। लेकिन एक चीज यहाँ पर है, मतलब Realme को चेंज करना चाहिए था भाई, वाटर ड्रॉप नॉच। जी हाँ, 2022 है, पंच होल मेरे हिसाब से बजट फोन में भी रहना चाहिए। वाटर ड्रॉप नॉच देख सकते हो काफी छोटे साइज का यहाँ पर इस्तेमाल करा गया है, पर स्टिल यार पंच होल पंच होल होता है, मेरे हिसाब से पंच होल यहाँ पर होना चाहिए था। वैसे डिस्प्ले का touch response and quality wise display काफी सही है as compare to previous Realme के सी सीरीज वाले फोन से। अब यूआई वगैरह आप देखोगे टिपिकल Realme UI आपको देखने को मिल जाता है। ब्लोटवेयर्स की अगर हम बात करें तो ब्लोटवेयर अच्छे खासे आपको देखने को मिल जाते हैं, जोश मिलता है, मौज मिलता है, स्नैपचैट वगैरह। चलिए अब देखते हैं हम इसको जोश वगैरह को अनइंस्टॉल होता है कि नहीं। ऐप इन्फो एंड यस, जी आप अनइंस्टॉल सारे ब्लोटवेयर को कर पाओगे, जो कि काफी बढ़िया बात है। सेटिंग्स में चल के आपको बताता हूँ कि भाई 64 GB वाला वेरिएंट अगर आप परचेज करते हो तो यहाँ पर storage out of the box कितनी मिलेगी, तो अप्रॉक्सीमेटली 16 GB जो यूज्ड है तो आपको अराउंड 48 GB के आसपास जो है out of the box storage वगैरह देखने को मिलेगी। एंड अगर हम बात करें यहाँ पर अबाउट फोन में अगर हम जाते हैं तो Android 11 out of the box देखने को मिलता है। एंड अगर हम बात करें यहाँ पर UI की, तो Realme UI R edition जो आप देख सकते हो ये वाला यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जो कि इससे पहले भी हमने Realme के C series phone में देखे थे। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ये स्मार्टफोन के fingerprint scanner and face unlock के बारे में। तो ये साइड माउंटेड दिए एंड मतलब पैटर्न यार मतलब काफी बढ़िया सी लग रहा है साइड में अगर आप देखोगे तो। चलिए देखते हैं इसकी स्पीड कैसी है। तो आप देख सकते हो tap unlock, tap unlock, tap unlock, तो काफी फास्ट है, रिस्पॉन्सिव है। अब फेस अनलॉक में ये फिंगर आप देख सकते हो इससे खुलता नहीं है। अब फेस अनलॉक में चेक करा तो आपको टैप Unlock, tap unlock, tap unlock. तो दोनों की स्पीड मुझे यहाँ पर काफी सही लगी है। सो गाइस चलिए मैं यहाँ पर आपको यूट्यूब पे एक वीडियो प्ले करके बताता हूँ कि ओवरऑल आपको क्वालिटी, कलर्स वगैरह कैसे मिलेंगे। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है। बेजल्स वगैरह बजट के हिसाब से डिसेंट है एंड आपका जो वाटर ड्रॉप नॉच है साइज छोटी है, देख सकते हो, मतलब अच्छा 6.6 इंच का डिस्प्ले है, पंची डिस्प्ले IPS के हिसाब से कलर वगैरह काफी पंची लग रहे हैं। तो ओवरऑल डिस्प्ले में जो आपका विंग एंगल वगैरह है वो भी आपको डिसेंट देखने को मिलता है एंड क्वालिटी भी मुझे IPS के हिसाब से C series के स्मार्टफोन के कंपैरिजन में ये वाला स्मार्टफोन काफी सही लग रहा है। सो गाइस अगर हम स्पीकर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर देखने को मिलता है। चलिए मैं यूट्यूब पे एक आपको ऑडियो सुना देता हूँ तो आपको क्वालिटी का अंदाजा हो जाएगा। सो गाइस स्पीकर क्वालिटी पता नहीं माइक में कैसी आई है, कैप्चर वगैरह हुआ या नहीं बराबर से, लेकिन रियलिटी में अगर मैं मेरी बात करूं तो डिसेंट स्पीकर कहूंगा। बहुत अच्छे भी नहीं है, बहुत लाउड भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, डिसेंट है। नॉर्मल जो बजट में स्पीकर आते हैं वैसे ये कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ये स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो यहाँ पर आपको Unisoc का T616 वाला चिपसेट देखने को मिलता है जो कि 12 nm technology based है, 4G chipset है। एंड अगर आपको आइडिया नहीं आ रहा है कि भाई कैसे परफॉर्म करेगा तो AnTuTu score आपको जो है 2,30,000 के अराउंड देखने को मिल जाता है। एंड अगर वैसा भी नहीं समझ रहा है तो Helio G70 G80 जैसे आपको परफॉर्मेंस यहाँ पर ये प्रोवाइड कराएगा। तो डिसेंट है ये प्राइस पॉइंट पे आपको ब्रांड जो है बिना ऑफर के मैं बात करूँ ऐसे ही चिपसेट प्रोवाइड कराते हैं। गेमिंग एक्सपीरियंस आप PUBG वगैरह का देख सकते हो, डिसेंट कहूंगा। सेटिंग्स वगैरह आप थोड़ा लो टू मीडियम पे रख के जो है डिसेंट गेमिंग कर पाओगे, लेकिन ज्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन गेमिंग फोन वाली मत रखना, लेकिन डिसेंट अगर आप लो सेटिंग्स पे खेलते हो तो PUBG वगैरह भी आराम से ये चला लेता है। एंड ओवरऑल UI experience की बात करें तो मतलब एकदम से क्लीन इंटरफेस टाइप का यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो UI भी आपको जो है बटरी स्मूथ टाइप का आप कह सकते हो बजट के हिसाब से, तो इतना कोई आपको लैग वगैरह भी देखने को नहीं मिलेगा। तो चिपसेट मैं कहूंगा डिसेंट यहाँ पर Realme ने इस्तेमाल करा है। तो गाइस सेंसर्स की अगर हम बात करें, बहुत सारे लोग बजट फोन में पूछते हैं भाई जायरोस्कोप है क्या नहीं, कंपास है क्या नहीं, तो यहाँ पर आपको accelerometer, light sensor, proximity sensor, magnetometer मिल जाता है। कंपास भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, मैं टेस्ट करके आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। एंड जी हाँ, जायरोस्कोप भी आपको देखने को मिलता है, तो एज सच कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ जी हाँ, बैरोमीटर जो सेंसर है वो यहाँ पर आपको ये स्मार्टफोन पे मिसिंग है। कंपास सेंसर अगेन प्रूफ के लिए बता दूं, जी हाँ मिलता है। बहुत सारे ब्रांड यहाँ पर स्किप भी कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर आप जो है मैप वगैरह अच्छे से यूज कर पाओगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर इसके कैमरे के बारे में, जो कि Realme बहुत ज्यादा हाईलाइट कर रहा है। बैक में यहाँ पर आपको Realme के C series में I think पहली बार जो है 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल लेयर कैमरे का सेटअप मिल रहा है एंड 50 + 2 + 2 मेगापिक्सल का है, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा नहीं है।
बैक में अगर आप देखोगे कैमरा इंटरफेस कुछ इस तरीके का टिपिकल Realme UI वाला देखने को मिलता है। वीडियोस अगर आप देखोगे कैप्चर आपको देखने को मिलता है, पोर्ट्रेट मोड है। मोर में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर से आप देख सकते हो अलग अलग 50 megapixel filter, time lapse, macro, night pro वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। वीडियो देख लेते हैं बैक कैमरे से कितने पे शूट कर पाएंगे, तो हम यहाँ पर जो है 1080p 30 FPS 730 मतलब 30 FPS पे बेसिकली जो है शूट हम यहाँ पर कर पाएंगे। जबकि सेल्फी कैमरे की अगर हम बात करें तो 8 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलता है। इसकी रिकॉर्डिंग की अगर हम बात करें तो मैक्स जो आप 720 30 FPS कर पाओगे, फुल HD नहीं कर पाओगे सेल्फी कैमरे से। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको कुछ पिक्चर सैंपल्स वगैरह बताता हूँ जो कि मैंने इनिशियल इंप्रेशन के लिए लिया हूँ। धूप में दिन में अगर आप इमेजेस वगैरह लेते हो कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, थोड़े पंची एक्स्ट्रा कलर यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, बहुत सारे लोगों को पसंद भी आते हैं। जबकि इंडोर शॉट्स की अगर हम बात करें डिसेंट कहूँगा, 50 मेगापिक्सल से ठीक ठाक बजट के हिसाब से आप शॉट्स वगैरह ले पाओगे। सेल्फी शॉट्स की अगर हम बात करें तो 8 मेगापिक्सल ठीक ठाक सेल्फी कैमरा मैं कहूंगा, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है, डिसेंट आप इसे कह सकते हो। गाइस ओवरऑल अगर मैं मेरे ऑनेस्ट ओपिनियन की बात करूँ कि भाई ये डिवाइस मुझे ओवरऑल कैसा लग रहा है इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से, तो सबसे पहली बात यार इसका लुक्स पे तो मेरा दिल आ गया है। मतलब ये है फोन या पता नहीं प्राइस पॉइंट, क्योंकि ये मैं पहले शूट कर रहा हूँ, 11-12 हज़ार रुपये के आसपास करेगा, लेकिन ये हाथ में लोगे बिल्कुल भी वो प्राइस पॉइंट का नहीं लगता, ये आपको 20-25 हज़ार वाला फील देगा। तो डिजाइन से मैं टोटली इंप्रेस हूँ, मतलब आपको बॉक्सी डिजाइन वगैरह भी देखने को मिलता है, ये चीज़ अच्छी लगी। प्लस डिस्प्ले, जी हाँ वाटर ड्रॉप नॉच जरूर है, लेकिन क्वालिटी वाइज मुझे यहाँ पर अच्छा लगा। प्लस प्रोसेसर मैं कहूँगा ठीक ठाक है, मतलब बहुत अच्छा भी नहीं कह सकता, बहुत बेकार भी नहीं है। तो ओवरऑल डिसेंट स्मार्टफोन मैं कहूँगा। लेकिन हाँ, दो चीज़ यहाँ पर Realme और अच्छी कर सकता था कि ये वाटर ड्रॉप की जगह नेक्स्ट टाइम से पंच होल दोगे बजट में तो और बढ़िया बात रहेगी। प्लस सिंगल स्पीकर के साथ में डुअल स्टीरियो स्पीकर बजट में और भी ब्रांड दे रहे, तो Realme अगर इस पर भी काम करता है तो मेरे हिसाब से और बढ़िया यहाँ पर C series के स्मार्टफोन बन सकते हैं। तो कुल मिला के मैं कहूँगा डिसेंट स्मार्टफोन है। अब देखते हैं क्या प्राइस पॉइंट पर Realme लाता है, अभी तो मुझे पता नहीं है, बट स्टिल मेरे हिसाब से 11-12 हज़ार रुपए की कैटेगरी वाला स्मार्टफोन आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ओवरऑल यहाँ पर ये स्मार्टफोन आपको कैसा लगा एंड इसके रिगार्डिंग आपको कोई और वीडियोस देखना है या कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। I hope कि हम सबको वीडियो पसंद आई होगी एंड कैसा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.